नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN SAMMAAN के मंच पे। तो किसी भी स्टेट का यदि आप एग्जाम लिखते हैं तो वैसे में जो है स्टेट स्पेसिफिक आपसे प्रश्न पूछा ही जाता है। और ऐसे में यहाँ पे हम बिहार से रिलेटेड जो है करंट अफेयर कवर कर रहे हैं और ये करंट अफेयर हम लोग देख रहे हैं यूथ कंपटीशन जो है टाइम से। तो आप चाहें तो मार्केट में मैगजीन अवेलेबल है, आप चाहें तो ले सकते हैं। बाकी जो भी कंटेंट यहाँ पे कराया जाता है उससे रिलेटेड आपको पीडीएफ वगैरह टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो ये जो है चाहे आप BPSC 69 लिख रहे हैं, सीडीपीओ तो अब बीपीएससी के साथ ही होने वाला है एक बार, बिहार का कोई एग्जाम है, एसआई है आपका, ठीक है, पटना हाई कोर्ट का स्टेनोग्राफर है, बिहार विधान परिषद है, बिहार विधानसभा जो है सिक्योरिटी गार्ड वाला अभी एग्जाम जो होने वाला है। तो किसी एग्जाम में देखेंगे तो ये जो करंट अफेयर आप ही काम का है। चूँकि आप यदि 20 प्रश्न अगर बनता हुआ देखेंगे अगर स्टेट स्पेसिफिक, तो वहाँ से 5 कम से कम करंट अफेयर का प्रश्न तो होगा ही। और वैसे में ये मैगजीन काफ़ी बेहतर है, काफ़ी बेहतर बेहतर क्वेश्चन का कलेक्शन है इसमें। और इसमें ऑलरेडी हम लोग कुछ लेक्चर कंप्लीट कर चुके हैं और ये बिल्कुल अपडेटेड मैगजीन है, तो बिल्कुल इस पे जो है भरोसा किया जा सकता है। कंटेंट भी बिल्कुल सब सही तरीके से रखा गया। और सबसे बड़ी बात है ना कि ये मैगजीन जो है आपका डेप्थ में है। डेप्थ कहने का तात्पर्य क्या हुआ कि ये जो मैगजीन है आपको केवल सतही नॉलेज नहीं रख के और थोड़ा सा डेप्थ में जानकारी दी गई है। यानी कोई भी एक तथ्य है मान लीजिए, उसके बारे में 3-4 फैक्ट एक्स्ट्रा भी आपको बताया गया है। अब ऐसे में यदि प्रश्न मान लीजिए उसका प्रकृति, प्रश्न का नेचर जो है थोड़ा डिफिकल्ट अगर रखा जाए तो तब भी आप जो है प्रश्न को सॉल्व करने के हालात में होंगे। तो इसमें ऑलरेडी जो है हम लोग कुछ टॉपिक कवर कर लिए हैं। जैसे मैं सबसे पहले यहाँ टॉपिक देखे थे हम कि बीपीएससी के द्वारा जो पूछा गया प्रश्न है आज तक, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था आप सभी के लिए, तो ऑलरेडी अपलोडेड है। इसके अलावा जो है चर्चित व्यक्ति जो भी चर्चा में रहे हैं उनके बारे में यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं और ये भी टॉपिक कंप्लीट है। चर्चित स्थल हम लोग देख लिए हैं, सम्मेलन, समारोह और महोत्सव, बिहार में इन दिनों जो है क्या क्या हुआ, पुरस्कार और सम्मान से रिलेटेड बातें कंप्लीट हो चुकी है। आर्थिक परिदृश्य हम लोग देख चुके हैं, साथ साथ बजट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तभी हम लोग देखने वाले हैं आर्थिक समीक्षा, और ये भी काफ़ी भी इंपॉर्टेंट जो है डबल स्टार इसको भी दिया जा सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से भी प्रश्न बनाए जा सकते हैं और बनते हैं। एक्चुअली में आप प्रश्न पत्र देख सकते हैं, इसलिए मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सबसे पहले आप सभी को दिखाया था। अब आजकल यदि बीपीएससी के स्पेशल बात करें, बिहार जो है पब्लिक सर्विस कमीशन का, तो उसमें जो BPSC 69 है वहाँ पे तो यहाँ से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे ही, और ये प्रश्न हो सकते हैं कि आपको कंसेप्चुअल भी हो, तो ऐसे में मैगजीन आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित हो सकता है। इसके बाद हम योजना परियोजना देखेंगे, तो एक लेक्चर में एक टॉपिक देखेंगे, ठीक है।
रिपोर्ट और सूचकांक हो गया, विज्ञान पर्यावरण हो गया, ये पोर्टल हो गया, प्रसिद्ध पुस्तकें और कुछ अभियान वगैरह हो गया, ठीक है, खेल और कुछ मिसलेनियस डाटा। अच्छा, इसके अलावा भी बिहार स्पेशल के लिए स्पेशली बात करें तो यहाँ पे मैप के थ्रू पूरा बिहार स्पेशल आपको बताया गया है, ठीक है। ये सब कुछ आप जाएंगे तो आप BPSC 69 करके एक प्लेलिस्ट है यहाँ पे BPSC 69, उस प्लेलिस्ट में आपको सारा इस सीक्वेंस में मिल जाएगा, ठीक है। बिहार स्पेशल का आपको लेक्चर मिल जाएगा वहाँ पे। उसके अलावा बिहार स्पेशल में देखेंगे तो यहाँ पे आपको पूरे मैप के माध्यम से कवर किया गया है, साथ साथ कुछ ज्योग्राफी का लेक्चर भी मिलेगा और इसके बाद ये करंट अफेयर का, ठीक है। चलिए, तो आप लोग जाकर वहाँ से देख सकते हैं। बाकी इस चैनल पे आप सभी के लिए बीपीएससी के लिए मेंटरशिप प्रोग्राम बिल्कुल चलाया जा रहा है और बिल्कुल ही फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो मेंटरशिप प्रोग्राम में काफ़ी लोग इनरोल भी हैं और मैं बता दूं कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप लोग मैसेज करते रहते हैं कि कितना फ़ी है, इसका कोई फ़ी नहीं है। इस चैनल पर जो भी आप सभी के लिए किया जा रहा है, चाहे जो भी प्रोग्राम यहाँ पर रन हो रहा है, सब कुछ फ्री है। एक तो बीपीएससी के लिए यहाँ पर टेस्ट सीरीज चलाया जा रहा है, टेस्ट सीरीज में भी जो भी मार्केट में बेहतर अवेलेबिलिटी है वो चलाया जा रहा है। तो अभी हम लोग कुछ दिन टॉपिक करेंगे, फिर आपको टेस्ट सीरीज में मिलेगा, ठीक है, जिसमें आपको दृष्टि हो गया, ध्येय आईएएस हो गया, आपको आस्था आईएएस हो गया, जो भी एक रिपोर्टेड जो है काफ़ी टाइम से काम कर रही है मार्केट में, उनका जो है क्वेश्चन का कलेक्शन हम लोग यहाँ पर देखेंगे। चलिए, तो बाकी आप लोग रिवीजन अपना करते रहिए, टेस्ट देते रहिए। मेंटरशिप प्रोग्राम में ऐड होना है तो उसके लिए आप टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। खैर उसमें जो है दो तीन सब्जेक्ट अभी तक कंप्लीट हो चुका है, दो subject nine zero one five zero four zero five nine two, ठीक है। अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तो nine zero one five zero four zero five nine two पे आप मैसेज जो है टेलीग्राम पे कर सकते हैं, ठीक है। ये प्रोग्राम केवल BPSC 69 के लिए है, ठीक है। चलिए, तभी हम लोग देख लेते हैं आर्थिक समीक्षा का प्रश्न। आर्थिक परिदृश्य हम लोग देख चुके थे, बजट ऑलरेडी कवर किया गया था और बहुत ही बेहतरीन तरीके से कवर किया गया था, एक एक बातों को जो है ध्यान में रखते हुए, ठीक है। तो आप लोग अगर मान लीजिए आर्थिक सर्वेक्षण पहले से पढ़ चुके हैं और आर्थिक सर्वेक्षण आपको कब का पढ़ना है, 22 और 23 का, बजट आपको 23 और 24 का। तो इसे एक एक प्रश्न देखते हैं, बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न का कलेक्शन है। देखिए पहला प्रश्न देखते हैं, 27 फरवरी 2030 को बिहार के वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी इनके द्वारा जो है विधानसभा में राज्य का 17वां आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया और इस आर्थिक सर्वेक्षण को कुल कितने अध्यायों में बांटा गया है, ठीक है। तो ये पूछा गया कि इसको कितने अध्याय में बांटा गया है और ये कौन सा आर्थिक सर्वेक्षण था, तो 17वां था। कब पेश किया गया, 27 फरवरी 2023 को, ठीक है। और किसके द्वारा पेश किया गया, तो यहाँ के वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा। तो इस आर्थिक सर्वेक्षण को जो है टोटल 14 अध्याय में बांटा गया था, ठीक है। आइए इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 की बात करें तो पेश करने की तिथि जो है ये 27 फरवरी 2023 हुई, पहली बात। अब कभी-कभी एग्जाम में जो है छोटे-छोटे जो एग्जाम है यानी वनडे जो एग्जाम होता है वहाँ पे ये भी पूछ दिया जाता है किस दिन पेश किया गया आर्थिक सर्वेक्षण, आप बताएंगे 27 फरवरी। पेश किसके द्वारा किया गया, तो विजय कुमार चौधरी के द्वारा किया गया। ये बिहार के वित्त मंत्री हैं विजय कुमार चौधरी।
ये कहाँ पेश किया गया? तो राज्य जो है विधानसभा के पटल पे, यानी राज्य के विधानसभा में इसको पेश किया गया। आर्थिक सर्वेक्षण को बांटा गया है चौदह अध्यायों में। अब आप कभी भी कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो आप भी कुछ जो है उसको अध्याय में बांट के पढ़ते हैं। जैसे अभी हम लोग करंट अफेयर ही पढ़ रहे हैं तो एक एक टॉपिक यहाँ पे देख रहे हैं, वैसे टोटल चौदह अध्याय में इसको बांटा गया। अब प्रश्न बनता है कि चौदह अध्याय कौन कौन से थे, ठीक है। देखिए अध्याय वन में बिहार की अर्थव्यवस्था का एक अवलोकन है। अध्याय दो में देखेंगे तो राजकीय वित्त व्यवस्था के बारे में आपको बताया गया है, ठीक है। अब देखिए स्पेसिफिक मान लीजिए आपको पढ़ना है एक बिहार अर्थव्यवस्था का अवलोकन, केवल झलक पाना है तो आप अध्याय वन इसका पढ़ लेंगे। आप अध्याय दो देखेंगे तो आपको जो है राजकीय वित्त व्यवस्था के बारे में पता चलेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अध्याय तीन अगर देखेंगे तो कृषि और संहति क्षेत्र। अब देखिए मान लीजिए किसी व्यक्ति को इंटरेस्ट है कि हमको जो है बिहार के ऊर्जा के बारे में पढ़ना है कि बिहार के ऊर्जा के क्षेत्र में क्या स्थिति है, बिहार जो है कितना रिन्यूएबल एनर्जी, कितना non renewable non renewable energy जो है यानी आपको ये उत्पादन कर रहा है, बिहार का प्रति व्यक्ति ऊर्जा का खपत कितना है, ये सारा हमको डाटा जानना है, हम इंटरेस्ट रख रहे हैं। तो ऐसे में आपको सीधे अध्याय एट पढ़ लेना है आर्थिक सर्वेक्षण का, आपको पूरा आर्थिक सर्वेक्षण पढ़ने की जरूरत नहीं है। अध्याय तीन में देखेंगे तो कृषि और संहति क्षेत्र के बारे में आपको बताया गया है, ठीक है। कृषि से रिलेटेड सारी बातें बताई गई है कि मान लीजिए उत्पादन जो है किसका कितना उत्पादन हुआ, कितना बिहार का खपत है, आयात क्या कर रहा है, निर्यात कितना किया है, सारा कुछ डाटा आपको मिल जाएगा। अध्याय चार में जो है उद्यम क्षेत्र के बारे में बताया गया है, ठीक है। और अध्याय पांच में देखेंगे तो श्रम, रोजगार और कौशल के बारे में बात की गई है। इसको एक दो बार रिपीट करेंगे। ऐसे तो ये पूछने का चांस कम है कि आपसे पूछा जाए कि बिहार का बजट जो है कितने, तो आप तो बता देंगे कि चौदह भागों में जो है चौदह अध्याय में बांटा गया है, लेकिन ये नहीं पूछेगा आपके बताइए आठवां में किस भाग में क्या रखा गया है, ये चांस कम बनता है। फिर भी एक नज़र में इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। हो सकता है कहीं बना दिया जाए प्रश्न, लेकिन चांसेज बहुत कम है। अध्याय पांच में देखेंगे तो श्रम रोजगार हो गया, ठीक है। अध्याय छह में देखेंगे भौतिक अधिसंरचना हो गया और साथ में जो है ई शासन के बारे में बात की गई। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा ध्यान रखेंगे क्योंकि ये सब ये मैटर चर्चा में अभी ई शासन, ठीक है। तो ई शासन अध्याय सात में था। नेक्स्ट अध्याय नौ में देखेंगे तो ग्रामीण विकास की बात की गई थी। किसकी? ग्रामीण विकास की बात की गई थी अध्याय नौ में। अध्याय दस में बात करेंगे तो नगर विकास का बात किया गया, तो ये गाँव का विकास और ये नगरों का विकास। ग्यारह में देखेंगे तो बैंकिंग और सहवर्ती क्षेत्र। अब देखिए बैंकिंग के रिलेटेड आपको कोई डाटा जानना है तो आप अध्याय इलेवन पढ़ ले। मानव विकास के बारे में जानना है बारह पढ़ ले, बाल विकास तेरह और चौदह इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा याद रखेंगे। पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन, चूंकि ये सब मैटर बहुत चर्चा में है अभी पूरे वर्ल्ड में, तो इसका चर्चा कहाँ किया गया है? अध्याय चौदह में, तो इसको थोड़ा ध्यान में रखेंगे। टोटल चौदह अध्याय में बांटा गया। अगला प्रश्न देखिए, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार राज्य सरकार का कुल व्यय इक्कीस बाईस में कितना रहा? ठीक है, तो इक्कीस बाईस में जो है राज्य सरकार का व्यय पूछा गया है, तो ये एक दशमलव नौ थ्री लाख करोड़।
अभी आर्थिक सर्वेक्षण जो बाईस तेईस के अनुसार आपको पूछा गया है कि कुल व्यय इक्कीस बाईस में, चूंकि ये पहले का थोड़ा डाटा बताता है, लेकिन ये डाटा क्या होगा, एग्जैक्ट डाटा होगा, ये अनुमानित नहीं है। बजट में हम लोग जितना डाटा पढ़े थे वो क्या होता है, अनुमानित होता है कि बजट में हमारे पास जो है ये केंद्र सरकार से इतने पैसे आएंगे, ठीक है, हम जो है कर से इतना पैसा आएगा मेरे पास, खर्च हम लोग यहाँ यहाँ करेंगे, तो ये अनुमान होता है, एग्जैक्टनेस नहीं होता है। लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण जो बाईस तेईस है इसमें इक्कीस बाईस का जो भी डाटा दिया गया ये सब क्या है, एग्जैक्ट डाटा है। तो इक्कीस बाईस में कुल कितना व्यय हुआ, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, एक दशमलव नौ तीन लाख करोड़, एक दशमलव नौ तीन लाख करोड़ रुपए खर्चा हुआ है। इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। बाईस तेईस सर्वेक्षण की बात करें तो राज्य का कुल व्यय कितना रहा है, ठीक है, तो एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस करोड़, एक लाख तिरानवे हजार जो है आपका एक सौ तेईस करोड़, ठीक है। तो वन पॉइंट नाइन थ्री यहाँ पे आपको लाख करोड़ दिया हुआ था और ये करोड़ में दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर करोड़ में पूछा जाए तो आपको पता ही है, ठीक है। आप देखिए सौ हजार में आपको कितना हो गया, एक लाख हो गया, सौ लाख में एक करोड़ हो गया, ठीक है, सौ करोड़ में एक अरब हो गया। तो यहाँ पे ये भी डाटा थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। तो एक दशमलव नौ थ्री लाख करोड़ ऑप्शन में हो या एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस करोड़, ये राज्य का कुल व्यय रहा था, ठीक है, ध्यान रखेंगे, इतना खर्च किया गया। तो राज्य सरकार का कुल व्यय, अब इसमें राजस्व व्यय कितना रहा था, ये तो कुल व्यय है, ठीक है, तो कुल व्यय है एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस, याद कर लेंगे, एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस ये कुल व्यय है। इसमें राजस्व देखेंगे तो ये राजस्व का प्रतिशत ज़्यादा है, एक लाख उनसठ हजार दो सौ बाईस, यानी देखिए टोटल जो है एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस टोटल है, और इसमें देखेंगे तो राजस्व पे कितना है, एक लाख उनसठ हजार दो सौ बीस, ठीक है। तो एक लाख तिरानवे में लगभग एक लाख उनसठ क्या है, राजस्व व्यय है। अगला, चूंकि इस देखिए लेक्चर में हम लोग डाटा ज़्यादा कवर करेंगे तो थोड़ा धैर्य बना के सुनेंगे, एक दो बार लेक्चर को रिपीट करेंगे, याद हो जाएगा। पूंजीगत व्यय की बात करें तो ये कितना रहा, तैंतीस हजार नौ सौ तीन करोड़। तो देखिए अब हम लोग एक बात तो कर लिए, व्यय का बात कर लिए कि राज्य खर्च कितना किया, तो एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस करोड़, और इसमें एक राजस्व खर्च किया है एक लाख उनसठ हजार, और पूंजीगत पे जो है तैंतीस हजार नौ सौ तीन करोड़। ये हो गया, दोनों ऐड कीजिएगा तो ये आपको आ जाएगा। चाहे देखिए यदि आपको मान लीजिए याद है कि कुल व्यय है हुआ है एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस, कितना है एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस, तो ये तो कुल व्यय हुआ। कुल व्यय कितना है बिहार सरकार का जो है एक लाख तिरानवे हजार एक सौ तेईस। राजस्व में अभी हम लोग पढ़े कि कितना है, अच्छा नहीं तो आप मान लीजिए राजस्व याद करने में डिफिकल्ट है, आप पूंजीगत याद कर लें, तैंतीस हजार नौ सौ तीन करोड़, ठीक है। तो ये कितना है नौ सौ आपको तीन है, तैंतीस हज़ार नौ सौ तीन करोड़। अब देखिए ये तीन माइनस तीन जीरो हो गया, ये दो बन गया, ये ग्यारह में से नौ गया दो बन गया, ये बारह में से तीन गया नौ बन गया, ये आठ में से तीन गया आपका पाँच बन गया, और एक देखिए आ गया ये एक लाख उनसठ हज़ार दो सौ बीस करोड़। ठीक है, तो यदि मान लीजिए आपको पूंजीगत याद है तो राजस्व याद कर सकते हैं। अब मान लीजिए अभी क्वेश्चन पूछा गया है कि कुल व्यय बताइए, तो अगला बार ये भी हो सकता है कि पूछ दिया जाए कि बताइए कि राजस्व व्यय कितना हुआ था, तो आप क्या बताएंगे एक लाख उनसठ हज़ार दो सौ बीस, पूंजीगत तैंतीस हज़ार नौ सौ तीन। चलिए जैसे भी करके डाटा आपको ध्यान रखना चाहिए। अब तो एक बात हो गई है व्यय की, अब आय की बात कर लेते हैं। राजस्व प्राप्तियां कितनी हुई, तो राजस्व प्राप्तियां देखिए कितनी हुई थी, एक लाख अंठावन हजार सात सौ संतानवे करोड़, ये राजस्व प्राप्तियां हो गई। ठीक है, पूंजीगत प्राप्ति कितना हुई, तो ये चालीस हजार चार सौ तिहत्तर करोड़। ठीक है, देख सकते हैं। अभी लोग राजस्व में व्यय कितना कर रहे हैं, एक लाख उनसठ हजार दो सौ बीस, प्राप्तियां कितना हो रही है एक लाख अंठावन हजार सात सौ संतानवे। पूंजीगत में देखिए खर्च कर रहे हैं ये तैंतीस हजार नौ सौ, लेकिन यहाँ पे प्राप्तियां चालीस हजार चार सौ तिहत्तर है। तो ऐसे में तो राजस्व घाटा बनेगा ही आपको। ठीक है, देखिए ये एक लाख आपको अंठावन हजार सात सौ संतानवे हो गया, ये हो गया आपका चालीस हजार चार सौ तिहत्तर, ये सात तीन आपको दस बन गया, ये नौ सात सोलह एक सत्रह हो गया, ये सात चार ग्यारह हो गया और एक बारह हो गया, और ये देखिए तो ये आपका नौ हो गया और ये नौ हो गया और ये अभी आप यहाँ से क्लियर देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे खर्च जो है बढ़ता हुआ दिख रहा है, यानी जितना व्यय हुआ है उससे जो है प्राप्तियां जो है यहाँ पे क्या दिख रहा है, ये कैलकुलेशन मेरा सही रहा है। ठीक है, एक बार देख लेते हैं फिर से। चालीस हज़ार चार सौ तिहत्तर या सात तीन दस नौ सात सोलह एक सत्रह सात चार ग्यारह एक बारह हो गया, आठ एक नौ पाँच चार, हाँ ठीक है। अब इसमें ये one nine three one two three रहा है। ठीक है, तो ये व्यय हुआ है, ये प्राप्तियाँ हुआ है। ठीक है, तो इसमें तो ये सरप्लस में दिख रहा है, ठीक है, ये तो सरप्लस में यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, हो सकता है ना कि मैं एक बार जो है इसके डाटा को कंफर्म कर लूँगा थोड़ा, बाकी ये डाटा तो सही है। कुल प्राप्तियाँ जो है एक लाख तिरानवे हज़ार एक सौ जो है तेईस ही हुआ। ठीक है, अगला लेक्चर में इसके डाटा को थोड़ा सा हम देखेंगे। अभी के लिए आप लोग ये ध्यान रखेंगे बस इतना ही कि राजस्व प्राप्ति जो है एक लाख अंठावन हज़ार, ठीक है, और पूंजीगत प्राप्ति जो है ये आपको चालीस हज़ार चार सौ। ये राजस्व घाटा बताया जा रहा है जीएसडीपी का जीरो दशमलव एक प्रतिशत तो घाटा हुआ है तो प्राप्तियाँ तो कम ही हुआ होगा। ठीक है, तो जीएसडीपी का जीरो दशमलव एक प्रतिशत और ऐसे देखेंगे तो चार सौ बाईस करोड़ का अब घाटा हुआ। इसका मतलब देखिए ये राजस्व घाटा है। अच्छा ध्यान देंगे ये क्या है, राजस्व घाटा है। तो राजस्व घाटा तो क्लियर अपने आप को दिख रहा है। देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है, दो डाटा है यहाँ पे, देखिए ये राजस्व व्यय है, कितना है आपका एक लाख उनसठ हजार दो सौ बीस, और ये कितना है प्राप्तियां है एक लाख अंठावन हजार नौ सौ संतानवे। ठीक है, तो ये प्राप्तियां कम हुई है, व्यय ज़्यादा हुआ है, तो घाटा लगना जाहिर सा बात है। ये जैसे ही आप माइनस करेंगे, ठीक है, तो यही डाटा आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये जो है आपको 422 करोड़ करीब में घाटा हो गया। देखिए एक लाख उनसठ हजार दो सौ बीस और ये हो गया आपका एक लाख अंठावन हजार सात सौ संतानवे, तो ये दस सात आ रहा है। ठीक है, कुछ डाटा यहाँ पे जो है ठीक ठाक अपने को नहीं दिख रहा है। ठीक है, चलिए इसको अभी आपके लिए अभी के लिए याद कर लें, हम इसको थोड़ा सा वेरीफाई करेंगे डाटा को एक बार और। ठीक है, बिहार का जो है आर्थिक सर्वे से एक बार इसको वेरीफाई करेंगे। चलिए, तो राजस्व घाटा अभी के लिए ध्यान रखेंगे 422, जीएसडीपी का 0.1। अब राजकोषीय घाटा की बात किया जाए तो राजकोषीय घाटा तो रहा था, ये 3.8% तक रहा था, ये पच्चीस हज़ार पाँच सौ पचास इक्यावन करोड़ का था। ठीक है, राजकोषीय घाटा पच्चीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ प्रतिशत में 3.8 है। प्राथमिक घाटा इसमें देखेंगे तो जीएसडीपी का 1.7 रहा था, ग्यारह हज़ार सात सौ उनतीस। इक्कीस बाईस में राज्य सरकार की कुल उधार कितनी थी, तो ये चालीस हज़ार चार सौ जो है पैंतालीस करोड़ रुपए का था। कुल सरकार का व्यय कितना हुआ था, तो दो दशमलव पाँच आठ लाख करोड़ रुपया हुआ था। ठीक, सॉरी व्यय नहीं है, कुल बकाया ऋण है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब उस डाटा के लिए आप लोग बिल्कुल परेशान नहीं होएगा, अगला लेक्चर जैसे ही हम इसको बनाएंगे तो उसके ऊपर चर्चा करेंगे। ठीक है, सबसे पहले उसी को देखेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 22-23 के अनुसार वित्त वर्ष 21-22 में बिहार का सकल राज्य घरेलू उत्पाद स्थिर मूल्य पर कितना प्रतिशत बढ़ा। अब देखिए, जब 22-23 का जब जब बात करेंगे तो आपका डाटा कब का उभर के आएगा, 21-22 का। अब ये क्या पूछा है, सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी जीएसडीपी का स्थिर मूल्य पे, ध्यान देंगे यहाँ पे टर्म किस पे पूछा गया है, स्थिर मूल्य पे जो है कितना प्रतिशत बढ़ा। स्थिर मूल्य पे देखेंगे तो ये जो है यहाँ पे 12, 13, 14, 15 दिया है, तो ये तो डाटा इसमें कोई सही दिया नहीं है। ठीक है, स्थिर मूल्य पे कितना बढ़ा यही आपसे पूछा गया है। ठीक, देखिए 21-22 में बिहार में सकल घरेलू उत्पाद का स्थिर मूल्य पर वृद्धि कितनी है, 10.98 है। ठीक है, 10.98 की बात करें तो ये जो है यहाँ पे दिख नहीं रहा था सर, ऑप्शन में तो दिख नहीं रहा, नहीं दिख रहा था। ठीक है, इसीलिए ऑप्शन यहाँ पे ई मान लिया गया है। ठीक है, तो देखिए पूछा जाए कि बताइए कि 22-23 के अनुसार जो है वित्त वर्ष 21-22 में बिहार का जो है जीएसडीपी का स्थिर मूल्य पर कितना प्रतिशत बढ़ा, तो आप क्या बताएंगे, 10.98। याद रखेंगे इसको, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, 10.98।
अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कितना डाटा याद रखना होता है, ठीक है। बजट और आर्थिक सर्वे डाटा का ही गेम है, तो यहाँ पे डाटा तो आपको याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इक्कीस बाईस में जो है बिहार का सकल घरेलू उत्पाद की बात करें तो ये दस दशमलव नौ आठ हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इक्कीस बाईस में आपसे पूछा जा सकता है दो चीज़ें, एक पूछा जा सकता है वर्तमान मूल्य पे और दूसरा पूछा जा सकता है स्थिर मूल्य पे। अगर वर्तमान मूल्य पे पूछा जाए डाटा अलग हो जाएगा, अगर स्थिर मूल्य पे पूछा जाए डाटा अलग हो जाएगा। देखिए बिहार का जीएसडीपी का यहाँ पे देखेंगे तो वर्तमान मूल्य पे छः सौ पचहत्तर दशमलव चार पाँच, जबकि स्थिर मूल्य पे देखिए कितना है चार सौ अट्ठाईस दशमलव जीरो छः। ये प्रतिशत में कितना दिया है दस दशमलव नौ आठ, यही आपसे पूछा गया था। अब इसमें कुछ और डाटा एग्जामिनर जो है पूछ सकता है, जैसे बिहार का एनएसडीपी यानी निबल राज्य घरेलू उत्पाद जो है ये स्थिर मूल्य पे कितना था, तो ये जो आपको तीन सौ बयासी दशमलव दो सात करोड़, ठीक है। तो बिहार का एनएसडीपी यानी निबल राज्य घरेलू उत्पाद जो है देखेंगे स्थिर मूल्य पे कितना रहा तीन सौ बयासी, जबकि वर्तमान मूल्य पे छः सौ चौदह दशमलव चार तीन, ठीक है। प्रति व्यक्ति अगर जीएसडीपी की बात किया जाए तो यहाँ पे देखिए स्थिर मूल्य पे कितना है चौंतीस हजार चार सौ पैंसठ रुपया, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। प्रति व्यक्ति जीएसडीपी चौंतीस हजार चार सौ पैंसठ, जबकि ये वर्तमान मूल्य पे देखेंगे तो ये बढ़ा हुआ दिखेगा और ये चौवन हजार तीन सौ तिरासी दिखेगा, ठीक है। तो एक जीएसडीपी और एक एनएसडीपी दोनों को अलग अलग करके ध्यान रखेंगे। तो प्रति व्यक्ति जीएसडी कितना हो गया चौंतीस हजार चार सौ पैंसठ रुपया, प्रति व्यक्ति जीएसडीपी जो है वर्तमान मूल्य पे चौवन हजार, ठीक है। तो यहाँ पर लगभग देखें तो बीस यहाँ पे एक्स्ट्रा है, ठीक है। प्रति व्यक्ति अगर एनएसडीपी पूछा जाए स्थिर मूल्य पे तीस हजार के करीब में है, तीस हजार सात सौ उनासी, और इसमें है उनचास हजार चार सौ सत्तर रुपया। ये थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। कुछ प्रश्न और यहाँ से बनाए जा सकते हैं, जैसे इक्कीस बाईस में सकल राज्य घरेलू उत्पाद में विभिन्न क्षेत्रों का हिस्सा। आपको पता है इकोनॉमिक्स में जो है जनरली तीन सेक्टर आपको देखने को मिलता है, एक प्राथमिक, एक द्वितीय और एक तृतीय। प्राथमिक जो नेचुरल से हमको चीजें जैसे कृषि वगैरह पशुपालन जो इसमें होता है, तो प्राथमिक में अगर हिस्सा की बात करें, ठीक है, ये हिस्सा है और ये वृद्धि दर है, ठीक है, ध्यान देंगे। तो बिहार का इक्कीस बाईस का जो सकल राज्य घरेलू उत्पाद है टोटल, यानी देखिए राज्यों का हमेशा क्या होता है जीएस जो है डीपी होता है। राज्यों में देखेंगे तो हमेशा आपको जीएसडीपी होगा, जीएसडीपी। केंद्र में बात करेंगे तो आप जीडीपी की बात करते हैं और यहाँ पे जीएसडीपी का बात करते हैं। तो ये जीएसडीपी का हिस्सा अगर जो है टोटल का, तो इसमें प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा कितना है इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत।
पहली बात। द्वितीय क्षेत्र का हिस्सा कितना है? अठारह दशमलव एक। तो ऑटोमेटिक है, टोटल तो सौ ही प्रतिशत होता है, उससे अधिक होता नहीं है। प्राथमिक हम लोग इक्कीस दशमलव दो की बात किए, द्वितीय अठारह दशमलव एक का बात किए, तो तृतीय के यहाँ पे साठ दशमलव सात। अब इससे बात एक तो स्पष्ट हो जाती है कि जो तृतीय क्षेत्र है इसी का सबसे ज़्यादा हिस्सा है जीएसडीपी में। तो बिहार के जीएसडीपी में सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी किसकी है? तृतीय क्षेत्र की है, ठीक है। इसके बाद किसकी है? प्राथमिक की, और इसके लास्ट में यहाँ पे द्वितीय क्षेत्र की। क्लियर है? अब एक प्रश्न तो ये बन गया, ये आपको सीक्वेंस लगाने के भी आ सकता है कि आप बताइए कि बिहार का जीएसडीपी का जो है हिस्सेदारी जो है इनमें से कौन सही है, निम्नांकित में कौन सही है। तो सबसे पहले तृतीय क्षेत्र आ जाएगा टर्शियरी, फिर उससे कम प्राथमिक और उससे कम सेकेंडरी। ये बात आप याद रखेंगे। यहाँ पे प्रतिशत भी देख सकते हैं आप, साठ दशमलव सात प्रतिशत शेयर शेयर किया जा रहा है तृतीय द्वारा, और प्राथमिक द्वारा इक्कीस दशमलव दो और द्वितीय के द्वारा अठारह दशमलव एक। एक क्वेश्चन यहाँ पे और बनेगा, प्राथमिक क्षेत्र में वृद्धि कितना दर्ज की गई? तो नौ दशमलव छह प्रतिशत, यानी कृषि पशुपालन वगैरह का स्थिति ठीक ठाक दिखा है, अभी हमको डाटा में भी दिखेगा आगे चल के। पहले से यहाँ पे कृषि पशुपालन का स्थिति बेहतर हुआ है और ऐसे में देख रहे हैं नौ दशमलव छह प्रतिशत ग्रोथ है। द्वितीय क्षेत्र में देखें तो ग्रोथ यहाँ पे ठीक ठाक नहीं दिख रहा है, तीन दशमलव आठ केवल। और तृतीय क्षेत्र में देखें तो तेरह दशमलव तीन, ठीक है, तेरह दशमलव तीन प्रतिशत जो है तृतीय क्षेत्र में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था ये बॉक्स, ठीक है, आप सभी के लिए इसको याद रखेंगे। बाकी इसमें अगर देखेंगे तो इसको भी एक नज़र में ध्यान रखेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अच्छा, कुछ और यहाँ पे डाटा है जिसको देख लें, और इस मैगजीन का यही खासियत है, इसलिए मैं आप सभी को करा रहा हूँ कि काफ़ी डिटेल में जो है सारी चीज़ें जो है पॉइंटर में रखने का प्रयास किया गया है। दो हज़ार बीस इक्कीस में सबसे ज़्यादा प्रति व्यक्ति जीएसडीपी वाला जिला कौन था? तो पटना था। सबसे ज़्यादा जीएसडीपी वाला जिला कौन था? पटना था। यहाँ पे देखेंगे तो एक दशमलव एक पाँच लाख रुपया प्रति व्यक्ति। सबसे कम अगर यही पूछ दिया जाए तो ये हो जाएगा आपका शिवहर, मात्र अठारह हजार छह सौ बयानवे रुपया जो है प्रति व्यक्ति, ठीक है। तो पटना जो है सबसे ज़्यादा एक दशमलव एक पाँच लाख रुपया प्रति व्यक्ति है, सबसे ज़्यादा जीएसडीपी, ठीक है, वाला पटना हो गया, और सबसे कम वाला शिवहर हो गया अठारह हजार छह सौ बानवे। नेक्स्ट देखिए, दो हज़ार इक्कीस बाईस में सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी जीएसडीपी वृद्धि दर के मामले में बिहार पूरे देश में तीसरे स्थान पर रहा है, ठीक है। तो पूरे देश में जो है ये तीसरे स्थान पे रहा था। कल भी बात आपके सामने डिस्कस की गई थी। जीएसडीपी डीपी का वृद्धि दर देखा जाए तो सबसे ज्यादा आंध्र प्रदेश का रहा है, कितना? ग्यारह दशमलव चार तीन, फिर राजस्थान ग्यारह दशमलव जीरो चार और फिर बिहार आपका तीसरे नंबर पर हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अब देखिए क्वेश्चन तो हम लोग भले 20-30 प्रश्न कवर करें, लेकिन फैक्ट जो है देखेंगे तो लगभग 100 से ज़्यादा फैक्ट कवर करेंगे, यानी 100 से अधिक प्रश्न कवर करेंगे। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2023-24 के अनुसार वित्तीय वर्ष 21-22 में, देखिए 22-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 21-22 में स्थिर मूल्य पे बिहार में कृषि क्षेत्र का वार्षिक वृद्धि बताना है। ठीक है, टर्म पे ध्यान देंगे, यहाँ पे किस पे पूछा गया, स्थिर मूल्य पे बताना है आपको, और कृषि क्षेत्र का वार्षिक वृद्धि बताना है। ये जो है 9.6%, अभी थोड़ी देर पहले हम लोग यहाँ पे ध्यान दिए थे। ठीक है, कृषि क्षेत्र में वृद्धि कितना था, 9.6%। अब यहाँ से पूछ दिया द्वितीय क्षेत्र में, अब यहाँ से पूछ दिया तृतीयक में, तभी आप बता सकते हैं। ठीक है, क्लियर है। चलिए, तो यहाँ पे कृषि क्षेत्र में अगर देखा जाए 22-23 के आर्थिक समीक्षा में, तो 22-23 का आर्थिक समीक्षा जब जब होगा तो डाटा किसका मिलेगा, 21-22 का। स्थिर मूल्य पे जो है कृषि क्षेत्र में वार्षिक वृद्धि 9.6%, 21-22 में 8.4 रहा था। 21-22 में बिहार का कुल खाद्यान्न उत्पादन रहा था 181 लाख टन। ये भी थोड़ा ध्यान रखेंगे कि बिहार में कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना रहा था, 181 लाख टन। चलिए, तो इतनी बातें याद रखेंगे। अच्छा, ध्यान ध्यान देने योग्य बात यह है कि स्थिर मूल्य पे कृषि क्षेत्र में वृद्धि जो है 20-21 में कितना था, 8.4 था। ये देखिए पहले 8.4 था, अब नेक्स्ट कितना हो गया 9.6, यानी देखेंगे तो दो एक दशमलव दो प्रतिशत पहले से अधिक देखने को वृद्धि देखने को मिला है कृषि सेक्टर में। ठीक है, चलिए बिहार में जो है कुल खाद्यान्न उत्पादन कितना हो गया, 181 लाख टन। ये सब बातें जो है याद रखेंगे, बिहार में खाद्यान्न उत्पादन। अब देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आंकड़ा है आप सभी के लिए, और यहाँ से कहीं से भी कोई प्रश्न बना दिया जाएगा। आर्थिक सर्वेक्षण 22-23 है अपने पास और 21-22 का डाटा अवेलेबल है। अब मांस का उत्पादन बिहार में कितना हुआ, तो 3.92 लाख टन। ठीक है, बिहार में मांस का उत्पादन हुआ है 3.92 लाख टन। वहीं मछली की बात करेंगे तो 7.62, यहाँ भी ग्रोथ देखने को मिला है। मछली का जो है याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, 7.62, ये सब लाख टन में है। ठीक है, अंडा उत्पादन की बात करें तो ये ध्यान देंगे तो ये संख्या में है आपको 306.66 करोड़। तो बिहार में जो है 21-22 में टोटल अंडा उत्पादन कितना हुआ है, 306.66 करोड़, 306.66 करोड़ अंडा उत्पादन हुआ है। मछली उत्पादन 7.62, ठीक है, और इससे लगभग 4 कम कर देंगे तो ये मांस उत्पादन हो गया। अब अगली बात कर लेते हैं, और ये डाटा जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए इसको हम थोड़ा जूम कर देते हैं, आप सबको अच्छे से दिख जाए।
दूध उत्पादन की बात कर लेते हैं नेक्स्ट। अब आप बस इसी पे ध्यान दीजिए, अभी हम लोग क्या देख रहे हैं, दूध उत्पादन। दूध उत्पादन की बात करें तो ये एक सौ इक्कीस दशमलव वन नाइन लाख टन, यानी एक सौ इक्कीस दशमलव एक नौ लाख टन दूध का उत्पादन हुआ है, ठीक है, इक्कीस बाईस में, ठीक है, इक्कीस बाईस और एक सौ इक्कीस दशमलव एक नौ लाख टन। फल उत्पादन की बात कर लेते हैं। अब देखिए ये जो ऊपर से तीन चार डाटा था ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। जैसे पूछ दे कि मछली उत्पादन कितना हुआ, आप बताएंगे सात दशमलव छः दो। अंडा उत्पादन पूछ दे तीन सौ छः दशमलव छः, चूंकि इसमें बहुत ग्रोथ हुआ है इन सब में। अब प्रीवियस से कंपेयर करके थोड़ी देर बाद हम बताएंगे आपको, तो आप देखेंगे इसमें कितना ग्रोथ देखने को मिला है। चलिए दुग्ध उत्पादन हो गया। फल का उत्पादन जैसे उनचास दशमलव आठ सात लाख टन टोटल फल का उत्पादन हुआ। इसमें केला, आम, लीची, केला का जो है उन्नीस दशमलव छः आठ है, आम का पंद्रह दशमलव पाँच है और लीची जो है तीन दशमलव जीरो आठ है। ये मुख्य मुख्य दिया है। तो ऐसे देखेंगे तो यही लगभग जो है चालीस के समथिंग आ जाएगा आपका, बाकी और भी फल मिला के आपको उनचास के करीब में आ जाएगा, ठीक है। केवल केला उत्पादन देखिए उनचास में उन्नीस केवल केला उत्पादन है, उन्नीस दशमलव छः आठ। अब इससे तो पता चल रहा है कि बिहार में फलों में सबसे ज़्यादा किसका उत्पादन किया जा रहा है, केला का उत्पादन किया जा रहा है। दूसरे नंबर पे किसका किया जा रहा है, आम का, ये सबसे ज़्यादा फलों में, और दूसरे नंबर पे आम का। तीसरा नंबर यहाँ पे लीची दिख रहा है। फूल की बात कर लेते हैं तो फूल का जो है टोटल उत्पादन ग्यारह दशमलव एक चार हजार टन है। तो ये ध्यान देंगे कि ये हजार टन में है, लाख टन में नहीं है। सब्जी की बात करेंगे तो एक सौ अठहत्तर दशमलव चार पाँच लाख टन है, ठीक है। चलिए इतना बात याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। ये पूछा गया है कि बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस के अनुसार राज्य में कितने प्रमुख कृषि आधारित उद्योग हैं। कृषि आधारित उद्योग कितने हैं, तो ये जो है यहाँ पे छः चार तीन और दो है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका, दो। राज्य में जो है कृषि आधारित कितने हैं, दो उद्योग हैं, ठीक है। चलिए इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिए उद्यम क्षेत्र बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस, महत्वपूर्ण कृषि उद्योग दो ही हैं, एक चीनी उद्योग है और एक डेयरी उद्योग है। मतलब कृषि से रिलेटेड दो महत्वपूर्ण उद्योग है बिहार में, एक चीनी उद्योग है और एक डेयरी। ये महत्वपूर्ण की बात की गई है, ठीक है। कुल चीनी मिलों की संख्या बिहार में कितना है, ग्यारह है। इंपॉर्टेंट है, ये सारा डाटा याद रखेंगे, ठीक है। चीनी मिलों की संख्या बिहार में ग्यारह है और बिहार में दो ही तरह का डायरेक्टली अगर महत्वपूर्ण उद्योग का बात किया जाए कृषि से रिलेटेड, तो एक तो चीनी उद्योग हो गया और दूसरा डेयरी उद्योग हो गया। अब कुछ प्रश्न इससे रिलेटेड बनते हैं। देखिए ये इक्कीस बाईस में जो है नौ, ठीक है, इक्कीस बाईस में देखेंगे तो नौ था, बाईस तेईस में यहाँ पे ग्यारह जो है बताया जा रहा है, ठीक है।
ठीक है, तो कुल चीनी मिलों की संख्या याद रखेंगे ग्यारह, ठीक है, बस इतना ध्यान रखेंगे आप लोग। आगे देखिए, बिहार में इथेनॉल उत्पादन की क्षमता कितनी है? ठीक है, तो ये इक्कीस बाईस वाला है, चार सौ सत्तर हजार लीटर प्रतिदिन। बिहार में इथेनॉल उत्पादन कितना है? चार सौ सत्तर हजार लीटर प्रतिदिन। अब देखिए ये इतना सारा डाटा है तो ये बीपीएससी में अब इसमें कौन सा प्रश्न बनाया जाएगा अपने को पता नहीं है ना आपको पता है, ठीक है। तो ऐसे में जो है हर एक प्रश्नों को जो है ध्यान से देखेंगे। अब एक एक प्रश्न ही है, बिहार में इथेनॉल उत्पादन की क्षमता कितनी है? तो चार सौ सत्तर हजार लीटर प्रतिदिन। इक्कीस बाईस के अनुसार चीनी का उत्पादन बहुत इंपॉर्टेंट है, चूंकि अभी हम लोग देखे थे कि बिहार का दो ही प्रमुख उद्योग है, कृषि आधारित उद्योग, एक तो चीनी है, ठीक है, और दूसरा जो है डेयरी उद्योग है। तो चीनी जो है बिहार में इसका उत्पादन कितना हुआ है? तो पैंतालीस दशमलव छः लाख टन, टन नहीं है क्विंटल है, ठीक है। तो पैंतालीस दशमलव यानी समझ लीजिए कि पैंतालीस लाख क्विंटल जो है चीनी का उत्पादन हुआ है, ठीक है, इतना बात ध्यान रखेंगे। कच्चा रेशम की बात करेंगे तो मलबरी का उत्पादन हुआ है एक दशमलव नौ टन। कच्चा रेशम का उत्पादन कितना हुआ? एक दशमलव नौ टन, ठीक है, इतना याद रखेंगे। टसर का उत्पादन हुआ है चार इकतालीस दशमलव चार टन और अंडी रेशम का उत्पादन हुआ है यहाँ पे तेरह दशमलव, ये रेशम के टाइप है, ठीक है। तो देखिए आपसे अगर क्वेश्चन में मेंशन कर दे कि बताइए कि मलबरी रेशम का उत्पादन कितना हुआ है, तो आप क्या बताएंगे? एक दशमलव नौ। आपसे पूछे अंडी रेशम का उत्पादन कितना हुआ, आप क्या बताएंगे? तेरह दशमलव दो, ठीक है। अब देखिए मलबरी रेशम, हम इसके बारे में चर्चा किए थे थोड़ा सा बिहार स्पेशल में। इसका उत्पादन वाला जिला है आपको सहरसा हो गया, सुपौल हो गया, मधेपुरा, पूर्णिया, अररिया, किशनगंज और कटिहार है। जबकि टसर रेशम की बात करें, देखिए बांका है, मुंगेर है, नवादा। देखिए तो रेशम यहाँ पे तीन तरह का, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल इसमें। रेशम यहाँ पे तीन तरह का आपको बताया गया। पहला हो गया आपको मलबरी, ठीक है, पहला टाइप मलबरी, दूसरा टसर और तीसरा अंडी रेशम। तो इसमें देखेंगे तो सबसे ज्यादा जो रेशम का उत्पादन हुआ है वो कौन सा है? टसर रेशम है। इसके बाद आपका अंडी रेशम है और सबसे कम जो हुआ है मलबरी रेशम का हुआ है। इतना जो बात थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। देखिए तो ये आपको क्षेत्र दिया हुआ है, जैसे टसर रेशम उत्पादन वाला जिला की बात करें तो बांका है, मुंगेर है, बांका के बाद मुंगेर के बाद नवादा, कैमूर और जमुई। अंडी वाला देखिए मुजफ्फरपुर, बेगूसराय हो गया। इक्कीस बाईस में बिहार का सकल राज्यगत मूल्यवर्धन में औद्योगिक क्षेत्र का योगदान रहा है उन्नीस दशमलव चार। अभी थोड़ी देर पहले हम ये डाटा देखे थे। कुछ और यहाँ पे एक आध प्रश्न है, जैसे देखिए बिहार का औद्योगिक निवेश जो है प्रोत्साहन नीति दो हज़ार बाईस है और इसके तहत सरकार जो है छह वर्षों में कुल साठ दशमलव आठ छह हजार करोड़ रुपए का निवेश जो है प्रस्ताव मिले हैं। यानी सरकार जो है छह वर्षों में क्या करेगी, लगभग साठ दशमलव आठ छह हजार करोड़ रुपए निवेश करेगी। किसके तहत? तो ये औद्योगिक प्रोत्साहन नीति के तहत। यानी आप उद्योग धंधे लगाते हैं तो बहुत सारे उद्योग धंधे में आपको जो है सब्सिडी वगैरह प्रोवाइड की जाती है, ठीक है, कम ब्याज पे आपको लोन दिया जाता है। ये औद्योगिक जो है प्रोत्साहन नीति का आखिर उद्देश्य क्या है? तो बिहार में उद्योग धंधों का बढ़ावा जो है किया जाए। अगला देखिए, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस के अनुसार बिहार में बिजली की प्रति व्यक्ति खपत इक्कीस बाईस में कितनी है? अच्छा प्रश्न है, ठीक है। तो इक्कीस बाईस में जो है कितनी है? तीन सौ उनतीस किलोवाट आवर, ठीक है, प्रति व्यक्ति जो है तीन सौ उनतीस आपका किलोवाट आवर हो गया। ये बिजली का खपत याद रखेंगे, तीन सौ उनतीस किलोवाट आवर। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, मेंशन कर देता हूँ जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और खास होगा, ठीक है। बात अब कर लेते हैं ऊर्जा क्षेत्र की, ठीक। देखिए, तो जो आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस अपने पास अवेलेबल है, उसमें बताया गया कि बिजली की प्रति व्यक्ति खपत कितनी है, तीन सौ उनतीस किलोवाट आवर, पहले से ये बड़ी है। देखिए इक्कीस बाईस में राज्य में बिजली की कुल खपत कितनी हुई, ये कुल खपत और प्रति व्यक्ति खपत दोनों अंतर है, ठीक है। तो प्रति व्यक्ति खपत ये तीन सौ उनतीस किलोवाट आवर है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। कुल खपत पूछा जाए तो कितना यूनिट हुआ है, ये तीन हजार दो सौ पचहत्तर दशमलव पाँच करोड़, ठीक है, ये जो है कुल खपत है बिहार राज्य का, तीन हजार दो सौ पचहत्तर दशमलव जो है पाँच करोड़ यूनिट। अब और कुछ डाटा देख लेते हैं इससे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इक्कीस बाईस में राज्य में बिजली उत्पादन क्षमता सात हजार सात सौ पचासी मेगावाट। तो इक्कीस बाईस में बिहार का उत्पादन क्षमता कितना हो गया, सात हजार सात सौ पचासी। पहले से काफी इंक्रीमेंट इसमें देखने को मिला है और पहले से लगभग इक्कीस दशमलव दो प्रतिशत ये वृद्धि किया है, ठीक है। तो ये सात हजार जो सात सौ पचासी मेगावाट, ये मेगावाट क्या है, तो ये बिजली उत्पादन का यूनिट है, ठीक है। आप किलोवाट देखते हैं अपने घरों में, ठीक है, ये मेगावाट बड़ा यूनिट है, ठीक है। आप वाट देखते हैं, किलोवाट देखते हैं, एक किलोवाट आवर में आपका एक यूनिट होता है, ठीक है। तो आपके घर में जो भी कनेक्शन है उसको चाहे तो आप कैलकुलेट करके आप अपना जो है लोड निकाल सकते हैं कि घर का हमारा लोड कितना है, और अपना इस तरह से क्या कर सकते हैं, आप बिजली जो है बिल भी निकाल सकते हैं। देखिए तो इक्कीस बाईस में टोटल कितना, तो टोटल है ये सात हजार सात सौ पचासी। तो ये तो याद रखना है कि इतना उत्पादन क्षमता है, ये पहले से इक्कीस प्रतिशत बढ़ा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछ दे कि पहले से जो है कितना प्रतिशत उत्पादन क्षमता बढ़ा है, तो इक्कीस प्रतिशत। दूसरा टोटल कितना, सात हजार सात सौ पचासी। अब इसमें जो है कोयला आधारित, जो कोयला से बिजली उत्पन्न किया जाता है उसका मात्रा कितना है, तो ये पांच हजार तीन सौ तिरसठ है।
ठीक है, पाँच हजार इसको क्या हम लोग बोलते हैं, पारंपरिक जो है, इसको जो है coal based plant, thermal power plant बोल सकते हैं। तो ये पाँच हजार तीन सौ तिरसठ इसमें इसी से हुआ है। जल से जो देखेंगे तो जल से आठ सौ आठ है, ठीक है, और नवीनकरणीय सोलह सौ चौदह, ठीक है। यहाँ पे एक बात ध्यान देंगे आप कि सबसे ज्यादा हिस्सेदारी किसकी है, तो ये कोल बेस्ड प्लांट की है, ठीक है, थर्मल पावर प्लांट की है कोल बेस्ड की। इसके बाद आपको रिन्यूएबल की और तीसरे पे जल विद्युत की। अब ये जो आप रिन्यूएबल वाला देख रहे हैं, नवीनकरणीय ऊर्जा देख रहे हैं, सोलर वगैरह सब इसमें आ जाएगा। अब गवर्नमेंट क्या कर रही है प्रयास कि इसी को जो है इंक्रीज किया जाए, इसको बढ़ाया जाए। यहाँ पे हाइड्रो जो है जल विद्युत को भी बढ़ाने का प्रयास कर रही है। अब ये जैसे ही बढ़ेगा तो इसका उत्पादन जो है थोड़ा सा कम भी होगा तो काम चलेगा। दूसरा, ये जो है आपको जो नवीनकरणीय ऊर्जा है ये बिल्कुल हार्मफुल नहीं है, इसीलिए पूरे विश्व में इसको लेकर प्रोजेक्ट चल रहा है और सोलर के लेके पूरे विश्व में ही काम चल रहा है, ठीक है। भारत में काम चल रहा है, सोलर अलायंस बना हुआ है, ठीक है, वो आपको गुरुग्राम में देखेंगे तो उसका मुख्यालय बनाया गया। तो ऐसे में देखते हैं कि इसके ऊपर काफ़ी बेहतर से काम चल रहा है, तो बिहार में भी इसके ऊपर काम कर चल रहा है, ठीक है। तो इतना बात याद रखेंगे। टोटल जो है सात हज़ार सात सौ पचासी, इसमें से पाँच हज़ार तीन सौ जो है आपको पाँच हज़ार तीन सौ जो है तिरसठ मेगावाट जो है कोयला, याद रखेंगे। तो बिहार में जो बिजली उत्पादन हो रहा है उसमें सबसे ज़्यादा किससे बिजली उत्पादित की जा रही है, तो कोयला से, ठीक है। पाँच हज़ार तीन सौ तिरसठ आप देखेंगे बरौनी में प्लांट है आपका, ठीक है, एनटीपीसी, फिर आप देखेंगे मुजफ्फरपुर में देखेंगे, इसके अलावा आप कांटी में देखेंगे, तो ये सब जगह मैक्सिमम थर्मल पावर प्लांट ही है। तो पाँच हज़ार तीन सौ तिरसठ, जल विद्युत से आठ सौ आठ और नवीनकरणीय से सोलह सौ चौदह। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चौबीस पच्चीस में राज्य में बिजली की कुल उपलब्ध क्षमता ये तेरह हजार छः सौ छब्बीस मेगावाट। तो ऐसा अनुमान लगाया गया है कि चौबीस पच्चीस तक अपने पास तेरह हजार छः सौ छब्बीस हो जाएगा। अभी स्थिति क्या है, तो अभी इक्कीस बाईस की जो स्थिति है वो है सात हजार जो है सात सौ पचासी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस के अनुसार बिहार राज्य में शहरीकरण की दर कितनी है? तो ये जो है शहरीकरण की दर कितनी है, सोलह दशमलव दो प्रतिशत, ठीक है। शहरीकरण की दर हो गई सोलह दशमलव दो। अब देखिए शहरीकरण का दर पूछा गया था तो ये सोलह दशमलव दो। अब एक बात पूछा जा सकता है कि सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जिला कौन सा है, ठीक है। तो एक नंबर पे आपका पटना। ऐसे बिहार का शहरीकरण का दर है सोलह दशमलव दो। पटना देखेंगे तो चौवालीस दशमलव तीन प्रतिशत। इसके बाद मुंगेर, मैंने मुंगेरकरण का शहरीकरण हुआ है अट्ठाईस दशमलव तीन और नालंदा तीसरे पे छब्बीस दशमलव दो। टॉप थ्री भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो पूछा जाए कि सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जिला कौन है, तो आप बताएंगे पटना, फिर मुंगेर और फिर नालंदा।
नेक्स्ट देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल शहरी आबादी कितनी है? तो 2011 वाला में बताया गया है, ये अलग से हम लोग टॉपिक भी देखे हुए हैं, ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत। कितना बताया गया? ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत। बाकी आपको बिहार स्पेशल का भी वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। तो बिहार स्पेशल का एक आध वीडियो आपको दिया गया है ज्योग्राफी से रिलेटेड, बाकी जो भी टॉपिक बचा हुआ है सारा कुछ दे दिया जाएगा। वहाँ पे आपको 2011 जनगणना भी कवर कराया जाएगा। तो बिहार में शहर में रहने वाले कितने हैं? ग्यारह दशमलव तीन। अब गाँव में आप निकाल सकते हैं, सौ में से ग्यारह दशमलव तीन माइनस कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपको दस में से तीन गया, यहाँ पे सात हो गया, ये आठ हो गया, और हाँ, और ये कितना हो गया आपका, आठ हो गया। तो लगभग मान के चलिए तो अट्ठासी दशमलव सात प्रतिशत लोग जो है गांव में रहते हैं। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग देख लिए थे कि शहरी आबादी वाला जिला देख लिए, गांव आबादी वाला जिला देख लिए। अगला देखिए, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण बाईस तेईस के अनुसार बिहार के किस जिले में एनएच की लंबाई सबसे अधिक है? ये सबसे अधिक एनएच की लंबाई कहाँ पे आपको पटना में है। अब यहाँ से भी प्रश्न कभी कभी पूछा गया है। अब देखिए इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। एनएच की कुल लंबाई अगर देखा जाए तो सितंबर 2022 तक का डाटा है, बिहार में कितना है, पाँच हज़ार नौ सौ सतहत्तर। अब देखिए सड़कें भी दो तीन तरह के होता है, एक नेशनल हाईवे होता है, ठीक है, इस एक आपका स्टेट हाईवे दिखेगा, एक आपको ग्रामीण सड़क वाला जो है आपको योजना वाली रोडें दिखेंगे। तो यहाँ पे बात पूछी गई है नेशनल हाईवे की, तो बिहार में नेशनल हाईवे कितना है, पाँच हज़ार नौ सौ सतहत्तर किलोमीटर। दो हज़ार बाईस तक कितना है, पाँच हज़ार नौ सौ सतहत्तर किलोमीटर। अब यहाँ पे प्रश्न तो ये पूछा गया था कि एनएच का सर्वाधिक विस्तार किस जिले में हुआ है, तो पटना में, और पटना में पाँच सौ छह किलोमीटर, ठीक है। सबसे कम एनएच का विस्तार वाला जिला है शिवहर, मात्र बाईस किलोमीटर, ठीक है। तो सबसे अधिक पटना, और टोटल ओवरऑल देखेंगे तो पाँच हज़ार नौ सौ सतहत्तर। इक्कीस बाईस में बिहार की वायु परिवहन में कितनी वृद्धि हुई है, तो चौवन दशमलव चार प्रतिशत, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। तो वायु परिवहन में यहाँ पे वृद्धि देखने को मिला है चौवन दशमलव चार। कुछ और प्रश्न है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सड़क दुर्घटना के मामले में बिहार का स्थान है पंद्रहवां, ठीक है। तो भारत में जो है बिहार का स्थान पंद्रहवां है सड़क दुर्घटना के मामले में। पूरे देश में रेल नेटवर्क में बिहार का हिस्सा कितना है, तो पाँच दशमलव छः सात प्रतिशत है। यानी पूरे भारत में अगर सौ प्रतिशत रेल नेटवर्क है तो भारत बिहार में कितना है ये, तो बिहार में है पाँच दशमलव छः सात। किलोमीटर में अगर जानना चाहते हैं तो तीन हज़ार आठ सौ तीन किलोमीटर, ठीक है, तीन हज़ार आठ सौ तीन किलोमीटर जो है ये आपको हिस्सा है टोटल पूरे भारत का। तो अगर प्रतिशत में पूछा जाए तो पाँच दशमलव छः सात, बात याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सब डाटा आप लोग याद रखेंगे, एग्जाम में जो है पूछा जाता है, ठीक है। कुछ प्रश्न यहाँ पे जो है, चलिए अगला प्रश्न जो है देखते हैं।
देखिए अगला प्रश्न है, मार्च 2023 में बिहार में मीठी क्रांति को बढ़ावा देने के लिए सत्रह जिलों का चयन किया गया है, कौन सा जिला इसमें शामिल नहीं है? देखिए सत्रह जिला का हम लिस्ट बताए थे पिछले लेक्चर में आपको। देखिए मुंगेर है, कटिहार है, पूर्णिया है, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है कौन सा शामिल नहीं है, तो यहाँ तो देखेंगे तो आपका एक से अधिक हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। कौन सा शामिल था हम लोग बात किए थे कि देखिए सत्रह जो है जिलों को शामिल किया है, जिसमें औरंगाबाद है, आपको भागलपुर, भोजपुर हो गया, दरभंगा, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, जमुई, किशनगंज, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, रोहतास, समस्तीपुर, सारण और सीतामढ़ी और वैशाली। तो इसको चुना गया है। अब इसमें देखेंगे तो ये आपको मुंगेर और कटिहार, देखिए इस ऑप्शन में जो है आपको कहीं दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो ऐसे में जो है क्या हो जाएगा, एक से अधिक ऑप्शन। बाकी पूर्णिया तो इसमें शामिल है, ठीक है, पूर्णिया यहाँ भी शामिल है। राज्य में महिलाओं की समूह जीविका और वेज फेड को इसमें प्राथमिकता दी जाएगी। महिलाओं की सुनिश्चित जो है हिस्सेदारी इसमें तीस प्रतिशत तक रखी जाएगी। सत्रह जिलों का चयन राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन और शहद मिशन के अंतर्गत किया गया। तो इसके बारे में पिछले लेक्चर में भी बात हुई थी। अगला देखिए, 2023 में भारत ने किस देश के साथ समझौता किया जिसके तहत बिहार की राजधानी पटना में बन रहे मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए पाँच हज़ार पाँच सौ नौ करोड़ रुपए के वित्तीय सहायता, ये भी हम चर्चा किए थे, ठीक है। और यहाँ पे ई ऑप्शन तक दिया है और ये ई ऑप्शन ही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो पाँच हज़ार पाँच सौ नौ करोड़ जो है कौन हेल्प करेगा, जापान हेल्प करेगा, ठीक है। देखिए भारत और जापान के मध्य कितना जो है ये वित्तीय समझौता की बात की गई, ये पाँच हज़ार पाँच सौ नौ करोड़ की Japan international cooperation agency JICA के द्वारा, ठीक है। पटना मेट्रो का अनुमानित लागत लगभग कितना है, तो ये तेरह हजार तीन सौ पैंसठ दशमलव सात सात है। कुछ अनुमानित ये लागत जो है, कुल अनुमानित लागत कितना है, तेरह हजार तीन सौ पैंसठ करोड़, ठीक है। इसमें पाँच हजार करोड़ का जो है जापान से सहयोग का बात किया गया, ठीक है। तो ये सब डाटा ध्यान रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। देश के पाँच सौ आकांक्षी प्रखंड कार्यक्रम में बिहार के कितने प्रखंड को शामिल किया गया है, ठीक है। पाँच सौ में बिहार के कितने को शामिल किया गया, सिक्सटी वन, ठीक है। तो देश में जो आकांक्षी प्रखंड कार्यक्रम चल रहा है तो टोटल पाँच सौ में बिहार का जो है सिक्सटी वन है, याद रखेंगे, ठीक है। देखिए ये ब्लॉक कार्यक्रम जो चल रहा है, अखान आकांक्षी जो है प्रखंड कार्यक्रम, इसमें इकसठ को शामिल किया गया है, ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, देखिए केंद्र सरकार का ये कार्यक्रम है आकांक्षी जिला कार्यक्रम, इसी के तर्ज पे आकांक्षी जो है प्रखंड कार्यक्रम भी शुरू की गई है। तो पहले शुरू किया गया था आकांक्षी जिला, अब आकांक्षी प्रखंड कार्यक्रम, और इसके लिए देश में टोटल 500 प्रखंडों को चुना किया गया है और बिहार के 27 जिलों के इकसठ प्रखंडों का इसमें चयन किया गया है, ठीक है। इसको डेवलप करने के लिए आकांक्षी प्रखंड कार्यक्रम के बारे में अगर जाने, केंद्र सरकार ने आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तर्ज पे आकांक्षी प्रखंड कार्यक्रम शुरू किया और इसका जो है बजट तेईस चौबीस जो है इसमें घोषणा किया गया कि देश के जो 500 पिछड़े प्रखंड है इसमें स्वास्थ्य और पोषण की बात हो, शिक्षा हो गया, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन, कौशल विकास जैसे सूचकों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और इन प्रखंडों के लिए केंद्र द्वारा अतिरिक्त जो है फंड दिया जाएगा। तो जो भारत में पिछड़े प्रखंड है उनको डेवलप करने के लिए, चाहे स्वास्थ्य और पोषण के दृष्टिकोण से हो, शिक्षा के दृष्टिकोण से हो, कृषि हो गया, जल संसाधन हो गया, वित्तीय समावेशन हो गया, कौशल विकास की बात हो, तो उन सब के अंतर्गत इनको विशेष पैकेज देके और इनको विकास करने का प्रयास किया जाएगा। अगला देखिए, मुख्य धारा से जोड़ने का प्रयास किया जाएगा। बिहार में जातिगत जनगणना की शुरुआत कब से की गई? ये सात जनवरी जो है दो हज़ार तेईस, ठीक है। इसमें जो है बहुत सारा उतार चढ़ाव रहा जातिगत जनगणना में, इसके बारे में आइए थोड़ा सा देख लेते हैं। शुरुआत सात जनवरी दो हज़ार तेईस, हर शेर गांव वैशाली, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जीरो एक लिख कर यहाँ पे शुरुआत किया। तो पूछा जाए कि आपसे जातिगत जनगणना की शुरुआत कहाँ से की गई, तो आप क्या बताएंगे? वैशाली, वैशाली का हरसेर गांव से, ठीक है, सात जनवरी दो हज़ार तेईस को। पहले चरण की जनगणना सात जनवरी से बाईस जनवरी तेईस तक मकान के नंबर दिए जाएंगे और घर के मुखिया का नाम जो है उसमें लिखा जाएगा। पहला चरण का काम हो गया। दूसरा चरण देखिए, पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई दो हज़ार तेईस, जाति सहित सत्रह प्रकार की जानकारी यहाँ पे ली जाएगी, ठीक है। तो एक आपका जाति पूछा जाएगा, पहले में मकान नंबर, उसके बाद जाति वाली बात हो गई और कुछ और जानकारी आपसे ली जाएगी। दूसरे चरण की गणना का शुभारंभ पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जाति आधारित जनगणना के दूसरे चरण की शुरुआत बख्तियारपुर स्थित पुश्तैनी घर जाकर परिवार के सभी आंकड़े दर्ज कराकर की। तो अपने ही पुश्तैनी घर से जाके और आंकड़ा इकट्ठा करा के और दूसरे चरण का शुरुआत जो है किया गया। अब देखिए उसके बाद यहाँ पे प्रॉब्लम आ गया, जाति जनगणना पर रोक लगा दिया गया। पटना उच्च न्यायालय तीन मई दो हज़ार तेईस को एक याचिका पर सुनवाई करते हुए इस जनगणना पर जो है अंतिम रोक लगा दी। अभी से फिर से जो है जनगणना ये चालू हो गया है, ठीक है। तो ये जो है इसका मामला रहा है, ठीक है। पूछा जाए तो सात जनवरी को शुरू किया गया दो हज़ार तेईस को। पहला चरण में बस आपको जानकारी क्या देना था कि मकान का नंबर लेना था और घर का मुखिया का बस नाम लिखना था। सात जनवरी से बाईस जनवरी तक ये चला, कोई प्रॉब्लम नहीं। दूसरा जो है पंद्रह अप्रैल से पंद्रह मई तक, लेकिन उसी के बीच में देखेंगे तो तीन मई को स्टे लगा दिया जाता है, ठीक है। और दूसरे में जो है सत्रह प्रकार का इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करना था, ठीक है। अभी कुछ मामले में जाति जनगणना अच्छा भी हो सकता है, कुछ मामले में गलत साबित भी हो सकता है, ठीक है। अब इसके राजनीतिक कुछ फायदे भी हो सकते हैं, साथ साथ इसका राजनीतिक लाभ भी हो सकता है। नहीं, राजनीतिक लाभ कहने का मतलब राजनीतिक लाभ और हानि दोनों शामिल है। इसमें जो है व्यक्तिगत रूप से अगर बात करें तो अगर सारे लोग का इन्फॉर्मेशन पता चल जाए कि कौन कौन सी जातियां है, कितना संख्या है, उनकी अर्थव्यवस्था की क्या स्थिति है, तो ऐसे में गवर्नमेंट जो है अच्छा अच्छा प्रोजेक्ट लेके भी आ सकती है उनके लिए। गवर्नमेंट का केंद्र जो है ध्यान केंद्रित होगा कि कौन सी जातियाँ पिछड़ी है, किसका क्या जो है स्थिति है अभी, तो ये सब चीज़ें। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये जो है तीन मई को आपको रोक लगा दिया गया। दूसरी बात जो है याद रखेंगे इससे रिलेटेड, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे तो फिर जातिगत जनगणना पे लगी रोक जो है हट गई। ये कब हट गई? तो पटना हाईकोर्ट को द्वारा एक अगस्त 2023 को अपने निर्णय में जातिगत जनगणना पे लगी जो है रोक को हटाते हुए इसकी वैधता को चुनौती देने वाली सभी छह रिट याचिका को खारिज कर दिया गया। ठीक है, तो अब खारिज कर दिया गया, फिर से आपका जातिगत जनगणना शुरू हो गया है, बात याद रखेंगे। कुछ विशेष बात लिखा गया है, 2011 के जनगणना में भारत सरकार ने भी ये जातीय जनगणना की थी, लेकिन आंकड़े को सार्वजनिक नहीं किया गया था। ठीक है, अब आंकड़े नहीं शेयर करने के बहुत सारे मायने हैं, उसके ऊपर चर्चा अभी बाद में हम लोग करेंगे। अगला देखिए, जनवरी 2023 में डाक विभाग और भारतीय रेलवे ने मिलकर किस शहर में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे डोर टू डोर जो है पार्सल जो है प्रोडक्ट की शुरुआत की? ठीक है, तो ये जो है पटना। ठीक है, आपसे पूछा जाए door to door parcel product जो है योजना शुरू किया गया डाक विभाग या रेलवे द्वारा, तो ये पटना में। ठीक है, देखिए door to door parcel product की बात है, डाक विभाग और भारतीय रेलवे ने मिलकर, दोनों का संयुक्त प्रयास है प्रयास है आपको बिहार की राजधानी पटना में पायलट प्रोजेक्ट के तहत door to door parcel product योजना शुरू की गई। ठीक है, देखिए अगर किन्हीं को लेक्चर मान लीजिए स्लो लग रहा होगा तो यूट्यूब आपको ऑप्शन देता है, आप चाहें तो फास्ट करके इसको देख सकते हैं। इस योजना में था क्या, तो अब पोस्टमैन पार्सल को इस पे दिए गए पते पे पहुंचाया जाएगा और लेने भी जाएगा। तो अब जो है इसमें डोर टू डोर है, यानी आपके डोर पे कौन पहुंचेगा, पोस्टमैन। आप जो भी पता देंगे आपका पार्सल वहीं से ले लेगा और आपका पार्सल वहां पहुंचा दिया जाएगा, आपको डाकघर तक जाने की जरूरत नहीं होगी। ठीक है, इसमें देखिए तो कुछ कंडीशन है, जैसे 35 से 100 ग्राम केजी तक पार्सल मोबाइल नंबर, ऐप और वेबसाइट के माध्यम से बुक किया जा सकता है। तो अगर 35 से 100 ग्राम का कोई आपका पार्सल है तो आप अपने मोबाइल नंबर, ऐप और वेबसाइट से इसको बुक कर सकते हैं। ठीक है, इसके अंतर्गत पार्सल को टूट फूट से सुरक्षा प्रदान करने हेतु कारोबारियों को बीमा सुविधा भी प्रदान की जाएगी। इसके लिए डाक विभाग ने बजाज अलायंस बीमा कंपनी के साथ समझौता भी किया है। मान लीजिए कोई पार्सल कर रहे हैं, टूट फूट हुआ तो आपको जो है बीमा के द्वारा उसका भरपाई किया जाएगा। डाक विभाग पार्सल को कारोबारियों के घर से उठाया जाएगा और रेलवे को उसका परिवहन करके उसका बुकिंग जो है पते पे पहुंचा दिया जाएगा। ठीक है, तो ये है। अगला देखते हैं, जनवरी जो है 2023 में रिलायंस जियो ने बिहार के किन दो शहरों में 5G सेवा जो है लॉन्च की? तो ये जो है पटना और मुजफ्फरपुर में लॉन्च किया गया 5G सेवा, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए पटना और मुजफ्फरपुर में जियो के द्वारा जो है जियो टू दो के द्वारा 5G सेवा लॉन्च किया गया पटना और मुजफ्फरपुर में, ठीक है। कंपनी इसमें बताया कि आमंत्रित यूजर्स को बिना किसी अतिरिक्त लागत का इसमें एक जी बी पी एस जो है स्पीड अनलिमिटेड डाटा मिलेगा। 2023 में पटना, मुजफ्फरपुर, गया, भागलपुर, दरभंगा, बिहार शरीफ, बेगूसराय, कटिहार, आरा में ये सेवा जो है संचालित है, ठीक है। ये 5G वाली बात है। कंपनी का लक्ष्य 2023 तक बिहार और झारखंड के हर एक गांव और कस्बे में जियो जो है जियो टू फाइव जी सेवा शुरू करना है, ठीक है। तो 2000 दिसंबर 23 तक सारा जगह शुरू कर दिया जाएगा। अगला देखिए, दिसंबर 2022 में बिहार सरकार के द्वारा जारी की गई नई गाइडलाइन के अनुसार बिहार के सरकारी अस्पतालों में कितने प्रकार की दवाएं जो है मुफ्त मिलेगी? तो ये जो है 611 प्रकार की दवाएं जो है मुफ्त दी जाएगी, ठीक है। बिहार सरकार का अस्पतालों में मुफ्त दवाइयों की जो है नई गाइडलाइन जारी की गई है, किसके द्वारा? बिहार सरकार के द्वारा। और इसमें बताया गया है कि मुफ्त दवाओं की संख्या अब 611 हो गई है, ठीक है। अगला देखिए, हाल ही में बिहार के कितने विश्वविद्यालय के पुस्तकालयों को ऑनलाइन लिंक करने के लिए एक एमओयू पे हस्ताक्षर किया गया है? तो ये 15 जो है विश्वविद्यालय पुस्तकालयों को जो है इस पर लिंक किया जाएगा, याद रखेंगे। तो बिहार विद्यालय के पुस्तकालयों को ऑनलाइन लिंक करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किया गया और इसमें टोटल 15 विश्वविद्यालय के कुलपति, कुल सचिव, शिक्षा विभाग और यूजीसी जो है इन्फ्लेट, ठीक है। आगे देखिए, एमओयू के अनुसार प्रत्येक विश्वविद्यालय को ऑनलाइन जानकारी होगी कि कौन सी पुस्तकें किस विश्वविद्यालय में है। अगर कोई पुस्तक डिजिटल फॉर्म में नहीं है तो उस पुस्तक को हासिल करने के लिए खुद विश्वविद्यालय दूसरे विश्वविद्यालय की पुस्तक को लेकर उपलब्ध कराएगा, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये डिजिटल की बात हो रही है, ठीक है। ये डिजिटली जो है, मान लीजिए विद्यालय ए में कोई पुस्तक है, विद्यालय बी में वो पुस्तक अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे में यहाँ से डिजिटली इसको जो है यहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा। यही आपको कार्यक्रम है। आगे देखिए, हाल ही में जो आपको वर्णावर पहाड़ पे रोपवे निर्माण की कार्य शुरू किया गया। ये पहाड़ जो है किसके नाम से प्रसिद्ध है? तो ये मगध का हिमालय इसको बोला जाता है, ठीक है। वर्णावर पहाड़ को जो है क्या बोला जाता है? मगध का हिमालय। ये वर्णावर पहाड़ कहाँ स्थित है? तो बिहार के जहानाबाद जिले में स्थित है, पहली बात।
इसका प्रसिद्ध नाम है मगध का हिमालय, तो मगध के हिमालय के नाम से इसको जाना जाता है। रोपवे का निर्माणकर्ता कंपनी कौन है? तो दामोदर रोपवे जो है निर्माण लिमिटेड। ठीक है, तो ये इतना बात ध्यान रखेंगे कि बाणावर जो पहाड़ रोपवे निर्माण को जो है आपको मगध का हिमालय के नाम से जाना जाता है। और मुख्यमंत्री जीतन कुमार मांझी की कैबिनेट द्वारा 16 नवंबर 2016 को जो है ये की, की, की गई थी। बर्णवर पहाड़ पर रोपवे निर्माण का कार्य दो इलाके होथियाबोर और पताल गंगा में किया जाएगा। आगे देखिए, दिसंबर 2022 में कजरा सोलर पावर प्लांट पे कार्य शुरू किया गया। इस पावर प्लांट की क्षमता जो है कितनी होगी? इसकी क्षमता कितनी है कजरा की? 250 मेगावाट। कजरा जो है सोलर पावर प्लांट की क्षमता कितनी है? 250 मेगावाट। इस परियोजना के लिए समझौता ज्ञापन जो है हस्ताक्षरित हुआ है बिहार राज्य जो है विद्युत उत्पादन कंपनी और गुजरात ऊर्जा अनुसंधान जो है संस्थान के बीच। ठीक है, तो ये कजरा जो सोलर पावर प्लांट है ये कहाँ पे है? तो लखीसराय में। कितना उत्पादन? 250 मेगावाट। अब इसके लिए मदद कौन कर रहा है? बिहार राज्य विद्युत कंपनी उत्पादन लिमिटेड, साथ ही साथ गुजरात ऊर्जा अनुसंधान प्रबंधन। अगला प्रश्न देखिए, नवंबर 2022 में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने आमस दरभंगा एन एच वन एक सौ उन्नीस डी का आधारशिला रखी और इस एन एच से बिहार के कितने जिले को कनेक्टिविटी मिलेगी? ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है चूंकि चर्चा में है एक सौ उन्नीस डी। तो यहाँ पूछा गया है कितने जिले को जो है इससे कनेक्टिविटी मिलेगी एक सौ उन्नीस डी से। ठीक है, आइए देखते हैं। देखिए इससे जो है देखेंगे तो सात जिले को जो है कनेक्टिविटी मिलेगी एक सौ उन्नीस डी से। ठीक है, एक सौ उन्नीस डी जो है ग्रीन फील्ड फोर लेन है। नितिन गडकरी के द्वारा जो है, जो केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री है, इनके द्वारा शिलान्यास किया गया। इस जो है एक सौ उन्नीस डी का कुल लंबाई कितना है? 230 किलोमीटर। सात जिलों को कनेक्ट करेगा ये, औरंगाबाद, जहानाबाद, नालंदा, पटना, वैशाली, समस्तीपुर और दरभंगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न है, नवंबर 2022 में बिहार के मुख्यमंत्री ने किस स्थल पर महत्वाकांक्षी गंगा जल आपूर्ति योजना का लोकार्पण किया? ये कहाँ हुआ आपका? राजगीर में। ठीक है, गंगा जल आपूर्ति योजना के बारे में यदि जाने तो 27 नवंबर 2022 को इसका लोकार्पण हुआ। लोकार्पण ये राजगीर में किया गया और कुल लागत इसमें कितना आएगा? 4,475 करोड़। ये हम ऑलरेडी पहले बात कर चुके हैं इसके ऊपर। दूरगामी अभियान जल जीवन हरियाली के तहत गंगा नदी के अधिशेष जल को दक्षिण भारत के जल संकट वाले शहर ले जाकर और पेयजल के रूप में आपको दक्षिण बिहार जो है उसके जल संकट को, यानी सिंपल सी बात यह है यहाँ पे कि गंगा के जल को जो है, जो अधिशेष जल है, गंगा में अधिक जल है, उस जल को पहुंचाया जाएगा कहाँ? दक्षिण बिहार। और वैसे में वहाँ पे जो पेयजल संकट है इसको जो है दूर किया जाएगा। गंगा पाइपलाइन के जरिए एक सौ इक्यावन किलोमीटर, अब एक सौ इक्यावन किलोमीटर का सफर करेगा ये, मान लीजिए गंगा नदी हो गई, अब ये दक्षिण जो है बिहार में पहुंचना है, ठीक है, तो ये जो पाइपलाइन बिछाई जाएगी एक सौ इक्यावन किलोमीटर की सफर तय करके राजगीर, बोधगया, बोधगया, गया बोध गया जलाशय में जल पहुंचाकर और यहाँ शोधित होकर शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे उसको फिर शोधित करके शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा। ये कार्यक्रम शुरू भी हो चुका है। आगे देखिए, नवंबर 2022 में बिहार के किस जिले में पंडुका पुल का शिलान्यास जो है किया गया? यह आपको रोहतास में, ठीक है। तो रोहतास में पंडुका पुल का शिलान्यास किया गया, ध्यान रखेंगे। पंडुका पुल के बारे में बात किया जाए तो ये जो है नितिन गडकरी के द्वारा शिलान्यास किया गया पंडुका के पास रोहतास जिले में। एक दशमलव पाँच किलोमीटर का ये दो लेन का जो है एलिवेटेड आरसीसी पुल होगा, ठीक है। इसकी लेंथ जो होगी दो सौ दस करोड़ इसमें टोटल खर्च होगा। पुल के निर्माण से लाभ क्या होगा? तो जो राष्ट्रीय राजमार्ग उन्नीस है और राजमार्ग तीस ये आपस में जुड़ जाएगा, तो उन्नीस को तीस से जोड़ेगा ये पुल। इसके पुल बनने से आसपास के क्षेत्र और राज्यों में औद्योगिक कृषि और डेयरी उत्पादों को बाजार तक पहुंचाना क्या हो जाएगा, पहले से आसान हो जाएगा। दो हज़ार बाईस में कोसी मेची लिंक परियोजना का डीपीआर बनाने के लिए किनके मध्य एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? तो एक तो आपको जल संसाधन विभाग और दूसरा केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय, इस दोनों के बीच में समझौता पर हस्ताक्षर किया गया कोसी मेची लिंक परियोजना के लिए, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, परियोजना संबंधित राज्य बिहार ही हो गया। समझौता पे दो लोग आए, एक तो जल संसाधन और दूसरा केंद्रीय जल शक्ति। परियोजना से लाभान्वित जिला कौन का हो जाएगा? तो पूर्णिया, कटिहार, किशनगंज, अररिया। सिंचाई सुविधा और बाढ़ से इससे राहत मिलेगी, ठीक है। देखिए, इसमें टोटल जो है साठ प्रतिशत केंद्र द्वारा, चालीस प्रतिशत राज्य द्वारा खर्च किया जाएगा। दिसंबर दो हज़ार बाईस में मगध मेडिकल अस्पताल में कितने बेडों का क्रिटिकल केयर यूनिट बनाने का प्रस्ताव पास किया गया है? यहाँ पे पचास की बात की गई है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण यहाँ पे हम लोग प्रश्न कवर कर रहे हैं। देखिए, मगध मेडिकल अस्पताल की बात करें तो क्रिटिकल केयर यूनिट बनाने का यहाँ प्रस्ताव रखा गया, कहाँ पे? गया में, ठीक है। कितना? पचास बेड। इसमें हृदय रोग हो गया, श्वास रोग हो गया, शारीरिक चोट, सर्जरी वगैरह, इस सबका गंभीर इलाज किया जाएगा। इसमें सत्तर प्रतिशत केंद्र सरकार और तीस प्रतिशत राज्य सरकार का योगदान होगा। बिहार राज्य विभाग के अनुसार दिसंबर दो हज़ार तेईस के अंत तक मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना को प्रदेश के कितने जिलों में प्रभावी जो है किया जाना है? ये अड़तीस जिलों में। मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना पूरा अड़तीस जिलों में ये प्रभावी होगा। प्रदेश के सभी अड़तीस जिलों में प्रभावी होगा ये, ठीक है। पायलट प्रोजेक्ट के वर्तमान में संचालित अगर देखा जाए तो नालंदा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज और सिवान, ठीक है। तो अभी जो है पायलट प्रोजेक्ट के तहत वर्तमान में कहाँ कहाँ, तो नालंदा, मुजफ्फरपुर, बाकी जो है अड़तीसों जिलों में ये योजना आपको लागू होगा, ठीक है। ध्यान रखेंगे, ये जो प्रोजेक्ट है आपका मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना, ये अड़तीसों जिलों के लिए है। अभी जो है नालंदा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज और सिवान में किया गया। ये अप्रैल दो हज़ार बाईस में इसकी जो है स्वीकृति दे दी गई थी। योजना का अवधि है पाँच साल का, ठीक है, दो हज़ार बाईस से तेईस, दो हज़ार छब्बीस सत्ताईस तक।
इस योजना तक मरीजों के एक विशेष स्वास्थ्य पहचान पत्र दिया जाएगा, जिसके माध्यम से डॉक्टर को रोगियों के स्वास्थ्य कार्ड रिकॉर्ड तक पहुंचाने की सुविधा होगी। अगला देखिए, नवंबर 2022 में बिहार के किस जिले में डॉक्टर आपके द्वार प्रोजेक्ट शुरू किया गया? डॉक्टर आपके द्वार ये आपको भोजपुर में, ठीक है। तो डॉक्टर आपके द्वार कहाँ पर शुरू किया गया? भोजपुर में, याद रखेंगे। देखिए, केंद्रीय मंत्री आर के सिंह के द्वारा शुरू किया गया भोजपुर आरा के सदर अस्पताल में। लागत कितना होगा? बारह दशमलव छह आठ करोड़ रुपया, ठीक है। तो छह दशमलव बारह दशमलव छह आठ करोड़ रुपया लागत होगा। दस मोबाइल हेल्थ क्लिनिक का लक्ष्य जिले के सभी चौदह ब्लॉक के वंचित आबादी में घर घर प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल सेवा प्रदान करना इसका लक्ष्य है। अगला देखिए, सितंबर 2022 में किस राज्य ने मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना की शुरुआत की? तो ये कहाँ पे आपको बिहार में शुरुआत किया गया है, ठीक है। ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना कब? सितंबर 2022 में बिहार के मुख्यमंत्री के द्वारा। उद्देश्य क्या है? गांव, कस्बे, शहरों, अंधेरों में रहने वाले अपराधों को खत्म करना और उनको निगरानी करना। इस योजना में देखेंगे तो प्रत्येक वार्ड में 10 सोलर स्ट्रीट जो है लाइट लगाया जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। देखेंगे तो कुल जो है एक लाख नौ हजार छह सौ सैंतालीस वार्ड इस योजना के तहत आपको आएंगे। अगला देखिए, सितंबर 2022 में शुरू किया गया निपुण बिहार मिशन। कौन है? निपुण है। ये किससे संबंधित है? तो ये प्राथमिक शिक्षा कौशल से है। प्राथमिक शिक्षा में स्किल से संबंधित है आपको निपुण बिहार मिशन। निपुण बिहार मिशन की बात करेंगे तो ये औपचारिक शुरुआत प्रोफेसर जो है चंद्रशेखर के द्वारा किया गया, जो अभी शिक्षा मंत्री बिहार के हैं, ठीक है। तो निपुण बिहार मिशन जो है किससे जुड़ा हुआ है? प्राथमिक शिक्षा कौशल से, ठीक है। उद्देश्य इसका क्या है? तो राज्य के सभी प्राथमिक विद्यालयों को तीसरी कक्षा तक छात्रों के सभी आवश्यक बुनियादी कौशल जो है उसको प्रदान करना, स्किल्ड करना उनको, ठीक है। इसके लिए जो है धनराशि प्रबंधन समग्र शिक्षा अभियान एसएस के द्वारा किया जा रहा है। अगला देखिए, 2022 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के पहले और देश के सबसे लंबे रबर डैम का उद्घाटन किया। ये डैम किस नदी पे है? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है ये, और ये जो है किस पे है? फल्गु नदी पे बना रबर डैम। देखिए 8 सितंबर 2022 की बात है। गयाजी डैम के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। गयाजी डैम फल्गु नदी पे बनाया गया। लागत जो है 312 करोड़ रुपया, ठीक है, 312 करोड़। ऊंचाई है 3 मीटर, लंबाई है इसका 416 मीटर। ऑलरेडी इस पे बात हुई थी। आगे देखिए, लंबाई जो है 411 मीटर है, ठीक है, और ऊंचाई जो है आपका 3 मीटर है। हाल ही में बिहार सरकार के द्वारा प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में कितने स्वास्थ्य उपकेंद्रों की स्थापना किए जाने की निर्णय लिया गया है? स्वास्थ्य उपकेंद्रों की बात करें तो टोटल जो है 7, ठीक है।
बिहार के प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में स्वास्थ्य केंद्र, स्वास्थ्य उपकेंद्र की बात किया जाए तो प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में सात और प्रत्येक विधान परिषद में पांच जो है रखा जाएगा। ये बिहार जो है स्वास्थ्य विभाग के द्वारा निर्णय लिया गया है। निर्माण का वर्ष होगा दो हज़ार तेईस चौबीस। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग ये टॉपिक जो है निपटा लिए, काफ़ी अच्छा अच्छा प्रश्न था। अब नेक्स्ट हम लोग टॉपिक देखेंगे आपका योजना और परियोजना। ठीक है, तो योजना और परियोजना जो है अगले लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे। इसमें काफ़ी सारा डाटा हो गया तो हम लोग ये देखने वाले हैं। बाकी आप लोग लेक्चर को अधिक से अधिक शेयर कर लीजिए, चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और आपका कोई फीडबैक कमेंट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं। ठीक है, आप कोई सजेशन देना चाहते हैं जो भी आपको लगे तो आप जो है यहाँ पे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।